खोजपूर में चोरों का आतंक काफी बढ़ गया है। चोरों का आतंक इतना बढ़ गया है कि अब खाली हाथ चोरी करने के बजाए अपने साथ हतियार भी रखकर किसी के घर में दस्तक दे रहे हैं। ताकि विरोध करने वालों को डरा धमका या हतियार का भाय दिखा कर असानी से लूट पार्ट किया जा सके। लेकिन चोर को पकड़ने के बाद भी लोगों द्वारा कानून अपने हाथ रख कर चोर को कानून की हाथों सौपने के बजाए उसे पीट पीट कर हत्या कर अपराधि घटनाओं का अंजाम दिया जा रहा है। ताजा मामला बिहिया थाना छेतर की है जहां देर रात एक फैक्टरी में चोरी करने पहुंचे चोरों को लोगों ने पीट पीट कर मार डाला। यह संसनी घटना बिहिया थाना छेतर के महतिन माई मंदिर रोड की है। वही मौके पर पहुंची पुलिस ने मृतक चोर के पास से एक देशी कट्टा एक जिन्दा कार्थूस और तीन मुबाइल फोन भी बरामत किया। इस संदर्व में बताया जाता है कि भी तीरा तकरीबन दो बजे बिहिया के महतिन माई रोड में मौझूद सुधा डेरी कंपनी का स्थानी अस्तर पर आइसक्रीम और अन्य उत्पादों के विक्री करने वाले सुधा डेरी के छोटी दुकान में तीन चोर पहुंचे। चोरों ने जैसे ही चोरी करने की कोशिस की वैसे ही एक चोर को दुकान में सोर है दुकांदार मालिक दिव्यांक सिंग्ग ने पकड सोर करने लगा। सोर सुन आस पास के लोग तुरंत मौके पर पहुंची और पकड़े गए चोरों को जम कर पिटाई कर दी जिससे चोर की घटना स्थल पर ही मौत हो गई इस बीच लोगों को आता देख बाकी के दो चोर मौके से फरार हो गए घटना गबाद दुकान मालिक की सूचना पर बिहिया थाने के पुलिस घटना स्थल पर पहुंची और घटना के च्छान बीन में जुट गई मौत चोर की अब तक पहचान नहीं हो पाई है कि अ कि उसके पास अ क्या बारा मालिक देसी नोट इक कट्टा भामत लिया जा और फगल पेह पास तेहीं घर से चार मौबाईल के जोड़ी की ये दिवारा मौके खिगें और इत बैग था जिसमें सारी वो चीजे रखी गही ती जाड़ी बाल एती और किसका मौबाईल जो तो मोबाइल किसके हाँ चोली किया था पुलाग पर्दी यह परकास पर्दी अपना है